Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो मैं इस वीडियो में आपको niti taylor के बारे में बताने वाली हूँ, साथ ही मैं इनकी फैमिली के बारे में बताऊंगी, हस्बैंड के बारे में बताऊंगी और इनके करियर आगे के फ्यूचर प्लान्स भी मैं बताने वाली हूँ। और हाँ, सबसे इंटरेस्टिंग बात, Parth Samthaan और niti taylor का क्या relationship था इन पास्ट, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि इनका पास्ट में जो relationship था वो कैसा था, क्या ये फ्रेंड्स थे या फिर फ्रेंड्स से ज़्यादा थे। सो दोस्तों, सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके साथ क्लियर करूंगी। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और अभी तक जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही वीडियो को लाइक कर दे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, niti taylor एक बहुत ही फेमस सेलिब्रिटी हैं, काफ़ी ज़्यादा क्यूट है अपनी एज के अकॉर्डिंग और इनको क्यूटेस्ट बहुत ज़्यादा बोला जाता है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट भी मिलते हैं इनको। और मैं आपको बता दूं, इनके जो फेमस शो हैं वो है कैसी ये यारियाँ और बड़े अच्छे लगते हैं। सो दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि कैसी ये यारियाँ में niti taylor की जोड़ी जो बनाई गई थी वो थी Parth Samthaan के साथ। जो ये कास्ट, अ, प्ले कर रहे थे वो कर रहे थे नंदनी और मानिक का, जो कि इनकी जोड़ी को काफ़ी ज़्यादा पसंद करा गया है। फैंस इन्हें बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं, इनकी केमिस्ट्री काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और ये शो भी काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ और यहीं से इन दोनों को पहचान मिली। ये शो इन दोनों की वजह से काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ, साथ में और मेंबर्स भी थे, उनकी वजह से भी ये शो काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ। चलिए मैं आपको बताती हूँ niti taylor के हस्बैंड के बारे में। सो दोस्तों, niti taylor की जो है शादी हो चुकी है कुछ इयर्स पहले, लॉकडाउन में इनकी शादी हुई थी। ज़्यादा लोगों को इनविटेशन नहीं मिला था, सो Parth Samthaan भी इनकी शादी में नहीं गए थे। तो इन्होंने प्राइवेटली ये शादी करी थी। शादी जो हुई थी इनकी लव मैरिज थी। ये ऑलरेडी, अ, जानती थी parikshit bawa को। parikshit bawa इनके हस्बैंड का नेम है, एक आर्मी ऑफिसर हैं। और niti taylor का relationship अपने हस्बैंड के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। वो सोशली भी शेयर करती रहती हैं, अपनी स्टोरी भी बताई है उन्होंने कि वो कैसे अपने हस्बैंड से मिली थी, कैसे दोनों मिले, साथ में relationship में आए और फिर उन्होंने शादी कर ली। niti taylor अपने हस्बैंड से बचपन में ही मिली थी जब ये फिफ्थ स्टैंडर्ड में थी, और जो टीचर थी इनकी इंग्लिश टीचर, वो इनके हस्बैंड की मदर थी, यानी कि इनकी सास। सो दोस्तों, यहाँ से इनकी मीटिंग हुई थी। उसके बाद में बीच में गैप हो गया था, इन दोनों का कनेक्शन टूट चुका था। तो उसके बाद parikshit bawa ने कांटेक्ट किया niti taylor को सोशल मीडिया पर, then वहाँ से इनकी बातचीत स्टार्ट हुई और अब इन्होंने शादी भी कर ली है। सो दोस्तों, लेकिन फैंस को जब पता चला कि niti taylor की शादी हो गई है तो उनको काफ़ी ज़्यादा हर्ट फील हुआ, क्योंकि फैंस चाहते हैं कि जो कैरेक्टर हमें ऑन स्क्रीन दिखाए जाते हैं वो रियल में भी हों। सो इसी वजह से फैंस को बुरा लगा कि niti taylor की जो शादी है वो किसी और से हुई है, मानिक से नहीं हुई।
अब नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगी कि इन दोनों के बीच में कैसा relationship था, यानी कि Parth Samthaan और niti taylor के बीच में कैसा relationship था, फ्रेंड्स थे या फिर मोर देन फ्रेंड्स थे। इसके लिए मेरा पार्ट टू देखें और कैसी लगी इन्फॉर्मेशन मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं।